तो अब अपन आते हैं कि बरीलियम की क्या खास बात है, मतलब बरीलियम अनोमलस बिहेवियर क्या होता है बरीलियम का, तो उसको अपन चेक करते हैं, ठीक है। तो बरीलियम के अनोमलस बिहेवियर में सबसे पहले तो बात यह है कि बरीलियम एक स्पेशल मेटल है पूरे ग्रुप नंबर टू में। ऐसा क्यों? क्योंकि इसकी साइज बहुत छोटी होती है, इसकी एटॉमिक साइज भी छोटी है, इसकी आयनिक साइज भी छोटी है, और इसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो हायर है पूरे ग्रुप में। इसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी भी हायर होती है पूरे ग्रुप में, तो ये इसको स्पेशल बनाता है, ठीक है। अब स्पेशलिटी को जरा चेक कर लेते हैं। स्पेशलिटी की बात यह है कि जो बरीलियम है वो एक हार्ड मेटल है। Beryllium is a hard metal, but अगर अलग बाकी दूसरों की बात करेंगे तो वो सॉफ्ट मेटल होते हैं। बरीलियम एक हार्ड मेटल होता है, जबकि मैग्नीशियम, कैल्शियम ये सॉफ्ट मेटल होते हैं। इसी तरह से बरीलियम जो है ना लीस्ट मेटालिक है इन सब में, क्योंकि यहाँ पर फजान रूल के हिसाब से अगर आप फजान रूल लगाओगे, सबसे छोटा साइज है, सबसे छोटा साइज है तो इसमें मेटालिक प्रॉपर्टी सबसे कम होती है, क्योंकि यहाँ पर एक कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा शो करता है, ये कोवेलेंट कंपाउंड बनाता है फजान रूल के हिसाब से, फजान रूल लगा लेना। इसके अलावा अगर बात करें मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट और आयनाइजेशन एंथैल्पी की, भाई साहब इसकी हाईएस्ट होती है। पूरे एल्कली मेटल की बात करें तो इसकी मेल्टिंग पॉइंट, इसकी बॉइलिंग पॉइंट, इसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी सभी से हाईएस्ट होती है। ग्रुप नंबर टू की बात कर रहा हूं मैं यहां पर, कंपैरिजन यहां ग्रुप नंबर टू में हो रहा है, गलती से सबका मत समझ लेना। इसी तरह से यहां पर बरीलियम का जो ऑक्साइड है और बरीलियम का जो हाइड्रोक्साइड है वो बेसिकली एम्फोटेरिक नेचर का होता है, मतलब बाकी का बेसिक होता है, ये एम्फोटेरिक होता है, एसिड और बेस दोनों से रिएक्ट कर लेगा। बाकियों के कैसे होते हैं बेसिक, इसका एम्फोटेरिक नेचर का होता है, एसिड और बेस दोनों से रिएक्ट कर लेता है, इसकी खास बात है। चलो तो अब एक काम करते हैं, हम लोग तिरछा संबंध पढ़ते हैं बरीलियम और एल्यूमिनियम का। So there is a diagonal relationship between beryllium and aluminium. मैंने पहले ही कहा था कि बरीलियम का संबंध है, नैतिक है कि अनैतिक है वो तो अपन आगे पता करेंगे, लेकिन बरीलियम का संबंध है किसके साथ, एल्यूमिनियम के साथ। तो जरा चेक करते हैं। देखो बरीलियम और एल्यूमिनियम आपस में सिमिलैरिटी रखते हैं। सबसे पहले तो कोवेलेंसी को लेके ये दोनों के दोनों क्या करते हैं, ये यहां पर ये कोवेलेंट कंपाउंड बनाते हैं। आप लोग ध्यान रखना क्योंकि इसकी साइज छोटी होती है, इसकी भी छोटी होती है, तो ये कोवेलेंट कंपाउंड बनाते हैं। दूसरा अगर हम बात करें रिएक्शन विद एसिड, तो खास बात यह होती है कि does not show reaction with acid. ज्यादातर बरीलियम और एल्यूमिनियम के ऊपर है ना ऑक्सीजन की लेयर होती है, एसिड के साथ वो जनरली रिएक्ट नहीं करते। समझ में आ गया? एल्यूमिनियम और बरीलियम जनरली रिएक्ट नहीं करते एसिड के साथ। अगर हम लोग हाइड्रोक्साइड की बात करो, hydroxide in the presence of alkali, अगर उसकी बात करें तो, तो बरीलियम क्या करता है, अगर आप उसको मैसिव एक्सेस एल्कली सॉल्यूशन में डाल दो तो वो एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बना लेता है। जहां पर दो हाइड्रोक्सी ग्रुप थे वहां चार हो गए। ऐसे एल्यूमिनियम भी क्या करता है, जहां पर तीन थे वहां पर एक और एक्सेप्ट करके वो चार, एक मतलब यहां पर दो ओएच ग्रुप एक्स्ट्रा जोड़ लेता है। समझ में आ गया, अपनी भूख को मिटाने के लिए। ये भी क्या करता है, एक ओएच ग्रुप एक्स्ट्रा जोड़ लेता है अपनी भूख को मिटाने के लिए। अगर हम लोग यहां पर बात करें यहां पर हाइड्रोलिसिस ऑफ कार्बाइड, तो बरीलियम का जो कार्बाइड होता है वो बरीलियम का हाइड्रोक्साइड बना के देगा और साथ में मीथेन गैस को बाहर निकालेगा। इसी तरह से एल्यूमिनियम का कार्बाइड भी यही करता है, एल्यूमिनियम का हाइड्रोक्साइड को बाहर निकाल लेता है और साथ में मीथेन गैस बाहर निकालता है। ये इसकी स्पेशलिटी है।